नमस्कार। उम्र के साथ साथ ताकत और धैर्य कमजोर हो रहे हैं। उम्र 40 से 45 से करीब हो गई है, अभी तक करियर सेट नहीं हुआ, अभी तक जो आपको सक्सेस मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिली। आपका दिल, आपका मन सेटिस्फाई नहीं है। आप बार बार यही रिग्रेट कर रहे हो कि आखिर मुझे जो जो मैंने सोचा था लक्ष्य, वो मुझे क्यों नहीं मिला। अभी भी आपका करियर अदर जूल में है। जैसे जैसे उम्र बढ़ रही है, डेफिनेटली आपकी ताकत, आपकी स्ट्रोंगनेस कम हो रही है, आपके अंदर पैशन कमजोर हो रहा है। अब क्या करें, कैसे अपने लक्ष्य को पाएंगे, कैसे अपने टारगेट को अचीव करेंगे? मन में यही बस टेंशन, यही दुविधा मन में खाई जाती है, क्या करें। तो सबसे पहले ध्यान रखना कि खुद पर भरोसा रखना, बिलीव ऑन योरसेल्फ। अगर आपने उम्र चाहे कितनी ही हो, चाहे 25 की हो, चाहे 35 की हो, चाहे 45 की हो, किसी भी उम्र में अगर आपने अपना कॉन्फिडेंस लॉस्ट किया तो आप कुछ नहीं कर पाओगे। खुद पर भरोसा रखना। अगर आपके अंदर खुद पर भरोसा नहीं है तो उम्र कोई भी हो, आप कुछ नहीं कर पाओगे, कोई सा भी टारगेट आप अचीव नहीं कर पाओगे। तो सेल्फ कॉन्फिडेंस रखना यार, खुद पर भरोसा रखना कि कोई बात नहीं, मेरी उम्र निकल गई है, उम्र में इतना उम्र का हो गया हूं, लेकिन मुझे बिलीव है खुद पर, मैं कुछ करके दिखाऊंगा। हेल्दी डाइट लेना, ध्यान रखना। अब आपकी उम्र 40 से 45 के बीच में है, आप 30 या 25 साल के लड़के नहीं हो जो, जो, जो खा रहे हो आपका शरीर एडजस्ट कर लेगा। अब आपको हेल्दी डाइट लेनी होगी आपके अपने बॉडी के लिए, ताकत के लिए। हर कुछ अटम सटम आपको खाना आप बंद करना होगा, क्योंकि ये एज ऐसी है, इसमें तरह तरह की डिजीज अंदर घर करती हैं। अगर आपको अपने अंदर बीमारियों को आने से रोकना है, जल्दी से जल्दी रोकना है ना, तो आपको हेल्दी डाइट लेनी शुरू कर देना। यही हेल्दी डाइट आपके शरीर को फिट रखेगी और आपके शरीर में कॉन्फिडेंस पैदा करेगी और आप अगेन एक स्फूर्ति महसूस करो। रोज योग और एक्सरसाइज करना। जवान थे बीस, पच्चीस, तीस साल की एज में तो कोई बात नहीं, कैसे भी चल रहा था, लेकिन अब आपके शरीर को थोड़ा एक्टिवेट करना होगा। रोज योग और एक्सरसाइज करनी होगी। इस रोज योग और एक्सरसाइज से आप थोड़ा अपने आप को एनर्जेटिक फील करोगे, एक फ्रेश फील करोगे आप और एक अच्छा महसूस करोगे और आप अच्छे जोश जुनून के साथ में ऑफिस जाओगे।
धूम्रपान और ड्रिंक को छोड़ देना। अगर आप सिगरेट, बीड़ी, गुटखा कुछ भी खाते हो तो छोड़ देना, यह आपकी उम्र नहीं है अब ये सब खाने की। ड्रिंक, अगर आप शराब का सेवन करते हो तो ये भी छोड़ देना, क्योंकि अब आपकी उम्र नहीं कि आपके इन चीज़ों को एडजस्ट कर लेगी आपके शरीर में। अब आपको धूम्रपान और ड्रिंक छोड़ना होगा, नहीं तो आपका सपना अभी तक तो पूरा नहीं हुआ है और आगे भी अगर ऐसे करोगे तो कभी नहीं पूरा होगा। तो ड्रिंक और धूम्रपान को जल्दी से जल्दी छोड़ देना, वरना यह आपके शरीर को अंदर ही अंदर खोखला कर सकते हैं। मन में विश्वास रखना कि 40 और 45 साल के बाद में भी हम सक्सेस हो सकते हैं। दुनिया ऐसे मोटिवेशनल स्टोरी से भरी हुई है कि लोग, कुछ लोग 40 के बाद भी सफल हुए हैं, 40 के बाद भी सक्सेस हुए। तो अपने आप में हिम्मत मत हारना, दिल मत तोड़ना कि अब मेरा कुछ नहीं हो सकता है, अब मैं कुछ नहीं करूंगा, अब मैं तो थक हार गया हूं, ऐसा मत सोचना। 40 के बाद भी आप बहुत कुछ कर सकते हो यार। आप बड़े-बड़े लोगों की जीवनियां देखना, कुछ लोग ऐसे ही हुए जो 40 के बाद सक्सेस हुए, तो आप क्यों नहीं हो सकते हो। शुगर कम कर देना, 40 से 45 साल की एज है तो शुगर को बिल्कुल कम कर देना। पता है आपको सबसे ज्यादा डिजीज पैदा करती है शुगर, ये एक जहर के रूप में काम करती है आपके शरीर में। अगर आप एज इस स्टेज पे आ गए हो ना तो शुगर को बिल्कुल आप अवॉइड कर ले। ठीक है, थोड़े दिन तक आपको अटपटा लगेगा, ऐसा महसूस लगेगा कि यार क्या हो रहा है, लेकिन हेल्थ के लिए तो आपको कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करना होगा। तो शुगर बिल्कुल कम कर देना इस एज में। तो ये कुछ बातें हैं कि उम्र के साथ में धैर्य और ताकत कमज़ोर हो रहा है, लेकिन आप इन चीज़ों से अपने अंदर धैर्य और ताकत को बढ़ा सकते हो और वापस आप अपने लक्ष्य को पाने की कोशिश कर सकते हो और लक्ष्य आपका पाया जा सकता है। बस खुद पर भरोसा रखना।